आज हम जाने के मोस्ट इंबर्टन टॉपिक में से एक हाई ये इसका दोतिक तरंग एकाउं कर सिंधा तो चली शुरू करते हैं इसके लिए सबसे पहले मांग लेते हैं कि कोई तरंग शुरूत है जिससे कोई तरंग निकल करके आ रही है और ये कोई तरंग माध्यम है जहां पर तरंग है या आप इसे ऐसे समझ लेजिए कोई तरंग माध्यम है जिस पर हम एक कालपनिक प्रस्ट खींच देते हैं मान लेजिए ये कोई तरंग माध्यम है समान कलाव में कमपन कर दें, तो कोई आपका तरंग माध्यम है, जिस पर हम कोई कालपनिक प्रस्ट कीचते हैं, जिस पर प्रतेकन समान कलाव में कमपन करता है, प्रतेकन समान कलाव में कमपन करता है, दुवार असमाज है, कोई तरंग शूरत है उपर, तरंग शूरत का मतलब होता है, कोई ऐसी जगाएं, जहां से कोई तरंग आ रही है, तो कोई तरंग सुरत है। और उससे कोई तरंग निकल करेंग ना रही है। और यहां पर यह कोई तरंगु माध्यां में हम कोई कालपनिक प्रष्ट खेच लेते हैं और ऐसा प्रष्ट होता है वह प्रष्ट जिसके प्रतेकण एक समान दिशाओं में कमपन करते है तरंग माध्यम में हम कोई कालपनिक प्रस्ट कीचते हैं जिस पर प्रतेकण समान दिशाओं में कमपन करता है इसे हम बोलते हैं तरंगाग तो हम कैसे बोल सकते हैं कि तरंग माध्यम में खीचा गया कालपनिक प्रस्ट जिस पर माध्यम का प्रतेकन समान कलाम में कमपनद करता है तरंगागर कहलाता है तो सबसे पहले आप तरंगागर की परिवासा लिखेंगे चाहें तो आप पुराणी वीडियो से भी इसे देख सकते हैं तो इसकी द्वार समझिए, कोई तरंग माध्यम में जिस पर कोई काल्गुनिक प्रष्ट खीचते हैं और इस पर माध्यम का प्रतेकर्ण समान दिशाओं में कमपन करता है तो तरंग माध्यम में कीचा गया वह काल्गुनिक प्रष्ट जिस पर माध्यम का प्रतेकर्ण समान क लाओं में कमपन करता है तरंगागर कहलता है अगर तरंग स्रोत कहीं दूर इस्थित है तरंग बहुत दूर से आ रही है तरंग स्रोत कहीं दूर इस्थित हो तो उसे हम बोलते हैं संतल तरंगागर अगर तरंग स्रोत कहीं दूर इस्थित हो तो उसे बोलते हैं संतल तरंगा कि बढ़ दुबारा थोरी समझ लीजिए किसी तरंग माध्यम में खीचा गया वैकाल्पनिक प्रष्ट जिस पर माध्यम का प्रते कंसमान देशाओं में समान कलाओं में कमपन करते हैं तरंगागर कहलाता है अगर तरंग सोत जो तरंग सोत है यह कहीं दूर स्थित हो तो इसे समतल तरंगागर कहते हैं और अगर बिंदूगत हो तो इसे गोल ये तरंगागर कहते हैं तरंगागर परिस्थित माध्यम का प्रते कंसमान देशाओं यह जो तरंगागर है अगर कोई तरंगागर है तो तरंगागर परिस्थित माध्यम का प्रते कंसमान देशाओं देशा केंगे करता है अगर त्रंग स्रोट कहीं दूर स्थित हो तो गोली तरंगागर गहलाता है तरंगागर पर स्थित माध्यम का प्रतेकर्ण एक नए कड़ की भाती कार करता है और इनसे आपकी नए तरंगी निकलती है जिने हम दोत्यक तरंगी काएं कहते हैं